Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए महाराष्ट्र की फेमस आलू वड़ी की रेसिपी लाई हूँ। तो ये जो आलू वड़ी के पौधे हैं मैंने अपने ही घर के बगल में लगाए हुए हैं। सबसे पहले मैं इसके बड़े-बड़े पत्ते काट लूँगी। आलू वड़ी खाना तो सभी को बहुत पसंद होता है, पर इसको बनाना बहुत ही झंझट और घंटों का काम होता है। तो आज इस वीडियो में आपका घंटों का काम मैं मिनटों में करने वाली हूँ। इस वीडियो में आलू वड़ी के पत्ते लपेटने के दो तरीके मैं दिखाने वाली हूँ और इस वीडियो को देखकर आपको आलू वड़ी बनाना बेहद आसान लगने लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर 10 से 15 आलू वड़ी के पत्ते ले लिए हैं और इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है। सबसे पहले हमें इन पत्तों को साफ़ करना होगा। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक पत्ता ले लिया है। इस पत्ते को हम इस तरीके से उल्टा कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इसके पीछे ये जो मोटा-मोटा डंठल होता है इसे हमें चाकू के मदद से छील लेना होगा। इस तरीके से इसके जो मोटे डंठल होते हैं वो छीलना ज़रूरी होता है, तभी हमारे जो रोल्स हैं वो अच्छी तरीके से बनेंगे और उसमें गैप बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो ये देखिए, एक बीच की साइड में होता है और ये दो साइड में भी मोटे-मोटे डंठल होते हैं। तो इन्हें हमें दोनों तरफ से अच्छे से छील लेना है। ऐसा करने से हमारे रोल्स बहुत ही अच्छे बनेंगे और उसमें गैप बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने पत्ते को छील लिया है। इसी तरीके से हम सारे पत्ते छील लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने सारे पत्ते छील करके रख लिए हैं। अब हम आलू वड़ी बनाने के लिए थोड़ा सा मसाला पीस लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच जीरा लिया है, एक बड़ा चम्मच सूखी धनिया ली है, 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा, 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ली है, एक बड़ा प्याज लिया है और 8 से 10 मैंने यहाँ पर लाल मिर्ची ली है। मेरे पास लाल मिर्ची थी तो लाल ली है, अगर आपके पास हरी मिर्ची है तो आप हरी भी ले सकते हैं। अब इन सारे मसालों को मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक न्यूज़पेपर ले लिया है। अगर आप चाहे तो प्लेटफॉर्म को अच्छी तरीके से साफ करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके ऊपर मैंने एक आलू वड़ी का पत्ता रख लिया है। अब हम बेलन की मदद से इस आलू वड़ी के पत्ते की जो रीरें हैं उसे अच्छी तरीके से फ्लैट कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें इसके ऊपर बेलन घुमा देना है ताकि ये जो हमारी उभरी उभरी रीरें होती हैं वो अच्छे से फ्लैट हो जाएंगी और रोल्स बनाने में हमें बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। ऐसा करने से पत्ते काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारे पत्तों को इसी तरीके से फ्लैट करके सॉफ्ट कर लिया है। तो अब हम इसके लिए बैटर तैयार कर लेते हैं। बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है। अब हम इसमें 2 कटोरी बेसन डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें आधा कटोरी चावल का आटा डाल देंगे। चावल का आटा डालने से हमारी वड़ी बहुत ही कुरकुरी हो जाती है।
अब हम इसमें पिसा हुआ मसाला डाल देंगे। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और स्वादानुसार नमक डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें आधी कटोरी मैंने यहाँ पर इमली का पल्प निकाल लिया है, तो इस पल्प को भी हम इसमें डाल देंगे। महाराष्ट्र में आलू वड़ी बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ भी डाला जाता है, तो अगर आप चाहे तो इसमें एक टुकड़ा गुड़ का भी डाल सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमने इसमें पिसा हुआ मसाला और इमली का पल्प भी डाला है, तो इसलिए पहले हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। बाद में ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर हम इसका एक गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा ये बैटर काफ़ी थिक है। इसी तरीके से हमें बैटर तैयार कर लेना है। तो ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम रोल्स बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए प्लेटफॉर्म पर मैंने एक न्यूज़पेपर डाल दिया है और उसके ऊपर एक पत्ता ले लिया है। इस पत्ते को हम इस तरीके से उल्टा कर देंगे और हमें इसे उल्टी साइड से ही इसके ऊपर बैटर लगा लेना है। एक हाथ से हम पत्ते को ऊपर की तरफ पकड़ेंगे और नीचे की तरफ हम बैटर लगाते जाएंगे। ये बैटर हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं लगाना है, बस हल्के हल्के हाथों से पतला पतला बैटर लगा लेना है। ये देखिए, मैंने पत्ते के ऊपर अच्छे से बैटर लगा लिया है। अब हम इसके ऊपर दूसरा पत्ता रख देंगे। तो ये देखिए, जिस डायरेक्शन में मैंने पहले पत्ता रखा था उसी डायरेक्शन में मैंने दूसरा पत्ता भी रख दिया है। इसके ऊपर भी हम हल्के हल्के हाथों से बैटर लगा देंगे। ये बैटर हमें ज़्यादा थिक नहीं लगाना है। अब हम इसके ऊपर तीसरा पत्ता रख देंगे और तीसरे पत्ते के ऊपर भी हम हल्का हल्का सा बैटर लगा लेंगे। पर ये बैटर हमें हल्का ज़रूर लगाना है, पर पूरे पत्ते के ऊपर अच्छी तरीके से फैला लेना है। अब मैं इसके ऊपर एक और पत्ता रखूँगी। तो ये मेरे पास एक पत्ता छोटा है तो इसे भी मैं रख दूँगी। आप बीच-बीच में इस तरीके से छोटे पत्ते भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसके ऊपर भी अच्छे से बैटर लगा दिया है। अब हम इसे किनारे से फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे इस तरीके से किनारे की साइड से फोल्ड कर दिया है। अब इसके ऊपर भी हम हल्का हल्का सा बैटर लगा देंगे। मैंने यहाँ पर चार पत्तों का इस्तेमाल किया है, आप चार या पांच पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम ऊपर की तरफ से भी इसे फोल्ड कर देंगे और ऊपर भी हल्का हल्का सा बैटर लगा देंगे। अब हम उंगलियों की मदद से इसका एक टाइट रोल बनाते जाएंगे। हमें इसका रोल बिल्कुल टाइट बनाना है, इसके अंदर एयर बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। तो ये देखिए, इस तरीके से किनारों को अच्छे से सेट करते हुए हम इसका एक टाइट रोल बना देंगे। देखिए, इस तरीके से हमने इसका एक रोल बना लिया है। अगर आप चाहें तो इसका जो एंड होता है इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा बैटर लगा करके इसे अच्छे से चिपका देंगे और रोल को इस तरीके से हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि इसमें अगर थोड़ी बहुत एयर हो तो वो भी निकल जाए। अब मैं आपको दूसरे तरीके से रोल बना करके दिखाऊंगी। उसी तरीके से मैंने एक पत्ता ले लिया है और उसके ऊपर भी अच्छे से बैटर लगा दिया है। अब हम इसके ऊपर दूसरा पत्ता डालेंगे, पर ये जो पत्ता है हम नीचे की साइड से डालेंगे, यानी कि उल्टा डालेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, नीचे की साइड से हमें पत्ता डाल देना है और इसके ऊपर भी अच्छे से बैटर लगा देना है।
अब जब हम तीसरा पत्ता डालेंगे तो वो ऊपर की तरफ से डालेंगे। इसके ऊपर भी हम बैटर अच्छी तरीके से लगा देंगे। इसी तरीके से एक बार ऊपर की तरफ से, एक बार नीचे की तरफ से, इसी तरीके से हम पत्ते डालते जाएंगे और इसके ऊपर अच्छे से बैटर लगाते जाएंगे। इसके बीच-बीच में आप छोटे-छोटे पत्ते भी डाल सकते हैं, सिर्फ आपको जो नीचे का पत्ता होता है उसे बड़ा ही रखना है। तो ये देखिए, इसी तरीके से मैंने इसमें लगभग 7 से 8 पत्ते लगा दिए हैं। ये जो छोटा वाला आखिरी पत्ता है ये भी मैं इसके ऊपर रख दूंगी और इसके ऊपर भी अच्छे तरीके से बैटर लगा दूंगी। अब हम इसके किनारे फोल्ड कर देंगे। तो हमें किनारों को ज़्यादा नहीं फोल्ड करना है, बस थोड़ा-थोड़ा सा ही हम इन किनारों को फोल्ड कर देंगे। किनारों को फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर भी हल्का-हल्का सा बैटर लगा देंगे। उसके बाद हम इसे ऊपर से फोल्ड कर देंगे और ऊपर से ही हम इसका एक टाइट रोल बनाते जाएंगे। तो ये देखिए, इसी तरीके से किनारों को अच्छे से सेट करते हुए हमें इसका एक टाइट रोल बना देना है ताकि इसमें अंदर एयर बिल्कुल ना रहे। मैंने आपको दो तरीके से रोल बनाना बताया है, जो भी आपको आसान लगे उस तरीके से आप रोल बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर दोनों रोल अच्छी तरीके से बना लिए हैं। ज़्यादातर लोग रोल बनाने के बाद इसे स्टीम करते हैं और इसके बाद इसे फ्राई करते हैं। तो आज हम एक स्टेप कम करने वाले हैं। आज हम इन रोल्स को स्टीम बिल्कुल भी नहीं करेंगे, इन्हें हम डायरेक्ट कट करेंगे। यहाँ पर हम एक रोल इस तरीके से ले लेंगे और इसे चाकू की मदद से कट कर लेंगे। सिर्फ आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, आपकी जो चाकू है वो अच्छी पेन होनी चाहिए, यानी कि उसमें धार अच्छी होनी चाहिए। और जब हम रोल कट करेंगे तब हम रोल को नीचे तक अच्छे से कट कर लेंगे। तो ये देखिए, इसी तरीके से चाकू की मदद से हम सारे रोल्स कट कर लेंगे। ये रोल्स आप अपने हिसाब से मोटे या पतले कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर रोल्स अच्छे से कट कर लिए हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं इत-, इसमें कितनी सारी लेयर्स हैं। ये देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए गैस पर मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छे से गरम हो जाने के बाद हम इसमें एक-एक करके रोल डालते जाएंगे। जितने भी कढ़ाई में आसानी से रोल आ जाएंगे उतने ही हम इसमें डालेंगे। पहले तो हमें गैस की फ्लेम हाई ही रखनी है। जब हम इन सारे रोल्स को डाल देंगे उसके बाद गैस की फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। जब इसके बबल्स हल्के-हल्के से कम हो जाएंगे तब हम इन्हें चम्मच की मदद से पलटी कर देंगे। इसी तरीके से अलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें अच्छे से पका लेंगे। ऐसा करने से ये अंदर तक कुरकुरे हो जाएंगे। मीडियम फ्लेम पर पकाने से हमारे रोल अंदर तक अच्छे से पक जाएंगे और काफ़ी समय तक क्रिस्पी और करारे भी रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारे रोल्स बिल्कुल भी नहीं खुले हैं। तो इसी तरीके से अलटते पलटते हुए हमें रोल्स को अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारे रोल बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अब हम झारे की मदद से इन सारे रोल्स को निकाल लेंगे। इसी तरीके से मैंने दूसरे रोल्स को भी कट करके अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो ये हमारी महाराष्ट्र की पारंपरिक आलू वडी की रेसिपी बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और करारे लगते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.